आथो टीटू, साउंड के साथ शुरू करते हैं वारे शोग बनाने वाले तेरे मन में ऐसी क्या बात आई? वारे शोग बनाने वाले तेरे मन में ऐसी क्या बात आई? जब पहले सीजन में हग दिया था, तो दूसरे सीजन बनाने की क्या नोबत आई? उमीद है तुम इन दो लाइनों से समझ के होगी कि इस web series का review मैं अच्छा नहीं करने वाला हूँ तो जिन लोगों को ये web series बहुत जादा पसंद है और जो जल्दी से offend हो जाते हैं इसमें total 10 episode है इसके first season में और इसे direct किया है गोल्डी बैल ने अब मुझे इसके cast का किसी का भी नाम नहीं लेना क्योंकि मेरा mood नहीं है उनका नाम लेने का जब इसका second season आया था मैंने सोचा इसका first season बहुत दमाकेदार रहा होगा और बहुत अच्छा रहा होगा कि लोगों ने demand की इसके second season की तो second season देखने से पहले अच्छा था कि मैं first season देखूं तो मैं first season देखने बैठा और जब मैंने इसका first season के एक दो episode देखे सच में मेरी हिम्मत जवाब देखे थी मेरा मन तो कर रहा था यार बस अब इसे छोड़ दू यहीं में पर जैसे तैसे मैंने का यार जो काम शुरू कर दिया उसे at least खतम तो करते है तो अपने आपको motivate करके अपने आपको हिम्मत देके वो जैसे तैसे करके मैंने इसका first season complete किया और जब इसका first season खतम हो गया तो मेरे दिमाग में एक ही बात बार बार आ रही थी कोई कैसे इतना ज़्यादा हग सकता है और अब इसका second season है मैं तो हैरान हो रहा हूँ और रूभी काम परी है मैं मतलब उसके अंदर कितना ज़्यादा और क्या गंदगी दिखाने ही कोशिगी होगी कैर चोड़ो यार स्टोरी की बात करते है अरे स्टोरी नहीं है चलो कोई ना क्रेक्टर की बात करते है अब इसके क्रेक्टर बढ़े मुझेदार है बड़े funny है ध्यान से सुना एक लड़की है तो पूरे सीजन में इसके 10 एपिसोड के अंदर वो यही confused रहती कि वो लड़की है या लड़का मतलब शरीरिक रूप से तो वो लड़की है लेकिन मन से वो अपने आपको मना नहीं पारी कि वो लड़की है लड़का अब समझाता में बस यही चल रहा है उसका जेंडर अभी तक क्लियर नहीं हो रहा है तो तुम लोग भूल जाओ यार अपनी लाइफ में तुम कुछ अचीव करोगे या कुछ महान काम करोगे अटलिस अभी तक तुमने अपना जेंडर नहीं पहचाना है तो और फिर यह स्कूल में 14-14 स अइस साल के निबा निबी यह करने में लगे हुए है ये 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 य। ये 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 इन ने चार्प पॉइंट वठाया है इस वैब सेरीज में बोरी शेमिंग को लेके तो इसमें एक लड़की थी उसको मोटी कहने पर मतलब उसका शरीर का मजाक उड बोडी शेमिंग को चोटे मोटे जो तुम्हें बोल दी जाते हैं एक बार मेरे दोस्त के ग्रूप में बैठ जाना वो एक दूसरे को इतना हद तक टॉंट मारते हैं एक दूसरे का इतना मजाग उड़ाते हैं कहीं तुमने वो चीजें सुन लेना तुम तो सुसाइड कर जिनको स्टार्टिंग में बोला था भाई वीडियो वहीं बंद कर दो और तुमने नहीं मानी और अभी तक वीडियो देख रहे हूँ चलो अब दूसरे क्रेक्टर के बात करते हैं एक लड़की जिसे मोटी जैसे वो उसका बोड़ी शेमिंग को लेके जिस लड़की के बहुत ज्यादा दुख दर्द कहानी है जब मैंने यह सुनी थी उसकी दूर दर्द कहानी तो मैंने रूंग्टे कड़ी होगे तो मुझे गुस्सा आ गया तो यार ऐसे कैसे कोई लड़का कर सकता है इसके साथ मैं भी आपको बताता हूँ तो 11 के जो माबाप है वो आरव स इसकी शादी करवाना जाते हैं तो 11 तब मोटी थी तो 10 के माबाप क्या करते हैं इसको डाइétais पे रखते हैं कि तूब पतली हो जा, वर्जीस करवाते हैं, इसके health को सही करवाने के कोशिश करते हैं, तो इस चीज से वो offend हो जाती है, उसे ये बहुत दुखदर्द जहलना पड़ता है, उसे पतला होने के लिए, तो भाई यही इसकी दुखदर्द कहानी थी मैं सच कहा रहा हूँ ऐसी ऐसी कहानी सुनकर कहा थे कौन है यह राइटर सच मैं यार तुम्हें तो ना 21 तोपों की सलामी देनी चाहिए ओ 82 यार फिर से जैकी शरोफशर को बुला के ले क्या यह नहीं मानेंगे बिना गालिक है अब यह क्या रहा हूँ आरफ शर्मा को परिशान करने के लिए अपने बैग में कैंची रखती है कव सिर्फ रखती है अभे कौन रखता है सठिया गई हो क्या तुम लोग सच कहा रहा हूँ इस सीरीज को देखने मैंने करीब करीब अपने 7 गंटे बरबाद कर दी है इसकी तो अच्छे से बजा के जाओंगा मैं रिजेक्ट्स फर्स सीजन में इसके 10 एपिसोड है मैं सच कहा रहा हूँ इस 10 एपिसोड की बिलकुल जुरूरत नहीं थी इसके पहले एपिसोड में किवल 10 मिनट के अंदर ही पूरी की पूरी सीरीज खतम की जा सकती थी लेकिन नहीं हगने का शोग चड़ा है न इसके मेकर्स को और शोग तो बहुत बड़ी चीज होती है तो बड़ा-बड़ा हगेंगे इसलिए इसके 9 एपिसोड एक्स्ट्रा बनाएं गई साले 14 साल के निभे अपने 30 साल की टीचर के साथ ये करने में लगे हुए है और ये क्या लिखा है तुम लोगोंने भाई वो उससे अच्छी एक्टिंग कर लेता और इसमें एक रैप बैंड भी दिखाया गया है वो रैप करते हैं इंग्लिश में रैप करते हैं और जो इसकी जो तुलना की गई है मुझे देखकर ही यहां सी आ गई Eminem के जाथ इसकी तुलना कर रहे हो अब एक गू-गू होता है समझ रहे हो न तुम लोग आज ना सच में इतना गुसा चड़ा हो है इतनी घटिया वाहिया सीरीज देख देखके मेरे करीब सात गंटे खराब होगे तो भाईया सात गंटे का बदला तो मैं लोगा और नीचे गाली लिखने के लिए भी त्यार होगे लिख लो comment box open है मैं सहन कर सकता हूँ ये offend होने वाले अपने में वो नहीं है हमारे पहले भाई सहन शक्ती बहुत बढ़ा रखी है हमारे दोस्तों नहीं बढ़ा रखी है ऐसा नहीं है कि तुम्हारे मोटा कहा दिया तो offend होगे पतला कहा दिया तो offend होगे इतना वो कच्छा दिल लेके नहीं बैठे हुए यहाँ पे तो तुम्हें गाले लिखने हैं डिसलाइक करना है बेशा करके जाओ यहाँ पे मेरे दरब से ऐसा कोई रोक टोक मुझे नहीं मिलेगी ना मैं वो लाइक डिसलाइक कर रेशो बंद करने वाला हूँ ना मैं कॉमेंट बोक सो बंद करने वाला हूँ सब कुछ अपना open है भाई तो बस भाई इससे ज़्यादा मैं इसके उपर और गंद नहीं कर सकता है कैर बस आज के लिए इतना है इस वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो में मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहिंद